नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत आपका anaadi TV पर। मैं हूं आपके साथ पारुल। आज बात करेंगे परिवार के लिए बवाल। जी हां, National Herald case में गांधी परिवार की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने राहुल गांधी से घंटों पूछताछ की, जिसके बाद समर्थन में देश भर में कांग्रेस कार्यकर्ता प्रदर्शन कर रहे हैं। लखनऊ में भी कांग्रेसियों ने जमकर प्रदर्शन किया। सैकड़ों कार्यकर्ताओं और नेताओं का हुजूम पार्टी कार्यालय में उमड़ पड़ा। मानो राहुल से ईडी से पूछताछ की खबरें आने के बाद पार्टी कार्यकर्ताओं में एक अलग ही जोश की लहर दौड़ गई। यूं तो कांग्रेस की संख्या यूपी में टू प्लस वन यानी दो विधायक एक सांसद की है, लेकिन जो तस्वीर आज कांग्रेस कार्यालय में देखी गई वो चुनाव में भी दूर दूर तक नहीं दिख रही थी। लेकिन अब इस हुजूम को देखकर सवाल उठता है कि क्या लड़की हूं लड़ सकती हूं कैंपेन भले ही ना कर पाया कांग्रेस के नैया पार, लेकिन क्या राहुल पर ईडी के सवालों का वार करेगा कांग्रेस में ऊर्जा का संचार? उसी पर करेंगे चर्चा। सबसे पहले जो पॉलिटिकल रिएक्शंस हैं वो आप सुन लीजिए।
जिसका सूरज नहीं डूबता था उस, उस वह जो है इस परिवार का आवाज और इस देश के लोगों की आवाज नहीं दबा पाया। तो यह लोग तो उनकी चमचागिरी में थे जिसका सूरज नहीं डूबता था, ये कहाँ से आवाज़ दबा पाएंगे। यह पूर्ण रूप से ईडी की कार्रवाई राजनैतिक प्रतिशोध की कार्रवाई है। वह ऐसे एक अखबार के ऊपर, ऐसे एक संस्था के ऊपर यह को लेकर के यह कार्रवाई की जा रही है कि जिसमें ना लाभ ना हानि कहीं कुछ है ही नहीं है, जिसमें लेन देन का कोई मामला ही नहीं है। वह नो प्रॉफिट करके उस उसका है तो उसमें कहीं कुछ लेन देन का मामला ही है, ना मुद्रा है ना शोधन है, तो कौन सी मनी लॉन्ड्रिंग कैसे हो गई? जहां ना लेन है ना then है, ना मुद्रा है ना शोधन है, तो वह मनी लॉन्ड्रिंग कैसे हो गई? तो ये तो शुद्ध रूप से पूरा देश इस बात को जान रहा है कि राहुल गांधी जी, सोनिया गांधी जी की आवाज़ दबाने का यह कुप्रयास सरकार द्वारा हो रहा है, जो कभी सफल नहीं हो पाएगा।
गैर जरूरी एक गैर राजनीतिक मुद्दे को लेकर कांग्रेस पार्टी का इस प्रकार का सड़कों पर उतरना निश्चित रूप से दिखाता है कि वे जनता के प्रति, जनता के मुद्दों के प्रति और जनता की आकांक्षाओं के अनुरूप ठीक काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इसमें बेल पर निकले हुए लोगों को जिस मुद्दे पर बेल हुई है उसी के विषय में विचार के लिए, उसी की विषय में बात करने के लिए ईडी ने उन्होंने बुलाया है। और एक ऐसा अभियुक्त जो जिस विषय पर बेल पर हो उसे उसी विषय पर बुलाया जाना मुझे लगता है कि कोई बहुत बड़ी घटना नहीं है। केवल पॉलिटिकल स्पेस के लिए कांग्रेस का इस प्रकार का कृत्य ये बताता है कि वो जनता के सरोकार के मुद्दों से छूट गए हैं, टूट गए हैं और बाहर हो गए हैं।
और चलिए मुलाकात आपके उन मेहमानों से करवा देते हैं जो आज हमारे साथ चर्चा में शामिल हो रहे हैं। दीपक सिंह जी एम एल सी हैं आप कांग्रेस से, बहुत स्वागत दीपक जी आपका anaadi TV पर। अश्विनी शाही साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के। अश्विनी जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत। अश्विनी जायसवाल आर्थिक विशेषज्ञ हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। राघवेंद्र पांडे जी उत्तर प्रदेश ब्यूरो चीफ है हमारे, उन उनसे ही हम चर्चा की शुरुआत कर लेते हैं। राघवेंद्र जी, जो प्रदर्शन आज हमने कांग्रेस का देखा उत्तर प्रदेश में, कांग्रेस कार्यालय में जो हुजूम देखा हमने कार्यकर्ताओं का, उससे लगा कि भले ही लड़की हूँ लड़ सकती हूँ या प्रियंका गांधी जी का इलेक्शन टाइम पर कैंपेनिंग करना, उतना जोश कार्यकर्ताओं में ना भर पाया, लेकिन राहुल गांधी का ई डी के पास पहुंचना और वहां पर सवालों का जवाब देना, ये जरूर कांग्रेस में ऊर्जा का संचार करता हुआ दिख रहा है। और अब जब National Herald case को लेकर बात हो रही है, कांग्रेस अपने आप को पाक साफ बता रही है, लेकिन बी जे पी का बार बार यही कहना है अगर गलत किया है तो गलत के साथ क्या पूरी कांग्रेस उमड़ पड़ेगी?
देखिए, मैं तो यही कहूंगा कि ई डी का ही विषय क्यों ना सही, लेकिन आज इस मुद्दे को लेकर कांग्रेस सड़कों पर उतरी है पूरे देश भर में। लोगों में एक ऊर्जा था अपने नेता के लिए, अब वो चीज दिखा है, गिरफ्तारियां हुई है, पुलिस की लाठियां कांग्रेस के लोगों ने खाई है। शायद यह काम विधानसभा लोकसभा चुनाव के पहले कांग्रेस पार्टी को आ, किसी मुद्दों को लेकर, अपनी सरकार को लेकर कि हम कैसे भविष्य में आएंगे, इस पे आंदोलन करना चाहिए था। लेकिन खैर किसी विषय को लेकर जो भ्रष्टाचार से मामला जुड़ा हुआ है उससे ही सही, लेकिन सड़कों पे उतरे। मैं दूसरी बात और इसमें कहना चाहूंगा कि ये देखिए ई डी का मामला है, अभी दो कुछ और मामलों में ये राहुल गांधी और सोनिया गांधी जी बेल पर हैं। आप जानते हैं बेल किसको मिलता है? जब कोई मामला लिखा जाता है और वो संदिग्ध मामला होता है, उसमें वो जमानत उनको दी जाती है, तो एक पहले से ही मामला है जिसको जमानत है। अब उन्हीं मामलों को लेकर ई डी बुलाई है, तो कुल मिला के ये प्रोसेस से चल रहा है। अगर आप ईडी ईडी के लिए जा रहे हैं तो इस पे आंदोलन की कोई बात नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि जब आप स्वयं एक वर्किंग प्रधानमंत्री के ऊपर कहते हैं कि एक नारा लगाते हैं कि मोदी चोर है, और आप उनको घसीटते हैं अदालत में, अदालत से वो बरी होते हैं, तो ये चीज अगर आपसे गई है तो आपको भी शांति से जाना चाहिए था। इसमें आंदोलन की कोई जगह नहीं बनती है। आप जाइए, अगर आप निर्दोष रहेंगे तो आ जाएंगे, दोषी रहेंगे तो वो काम होगा। लेकिन खैर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने इसी में अपने भविष्य को देखा है, इसी को उन्होंने ऊर्जा का संसार संचार देखा है, तो वो सड़कों पर उतरे हैं। अब देखिए कि ये ऊर्जा इनकी बनी रहती है या आगे चल के क्या रूप लेती है। पारुल,
अगर तस्वीर आज की और कारण भी आज ही जो रहा राहुल गांधी जी का ई डी के पास जाना, सवालों का जवाब देना और उसके बाद कांग्रेस में जो परिवर्तन आज देखे गए, अगर कारण यही है तो क्या अब कुछ ऐसा ही होगा क्या कांग्रेस में? ये भी तो सवाल पूछा जाएगा। कांग्रेस के पास ही जा रही हूं मैं, दीपक सिंह जी क्या कहिएगा?
देखिए पारुल, ये ऐसा केस है जैसा अभी लोग कह रहे थे, बिना मनी के किसी तरह के ट्रांसफर के मनी लॉन्ड्रिंग केस है, और एक ऐसा केस है जो काफी पहले पिछले पार्लियामेंट के पहले शुरू हुआ था, जब चुनाव आए फिर शुरू हो गया। असल दिक्कत ये नहीं, दिक्कत असल में क्या है, जो ई डी के मालिकान हैं, दोनों मालिकान को राहुल गांधी से डर लग रहा है। इनकी विफलताओं से जिस तरह से देश की जनता में आक्रोश है, उससे डरे हुए हैं ई डी के मालिक। और सबसे बड़ा सवाल, क्या देश की ई डी, सी बी आई जितनी भी संस्थाएं हैं जो इनके एक संगठन की तरह भारतीय जनता पार्टी के काम कर रही हैं, क्या जो अमित शाह जी ताड़ी पार रहे हैं उनको बुलाएंगी, उनके ऊपर केस रहे हैं? इनके मुख्यमंत्री येदियुरप्पा मनी के मामले में जेल गए थे, क्या साहस किसी में बुलाने का है?
अच्छा, एक बात बताइए, संस्थाओं पर आपको भरोसा नहीं है।
या किसी संस्था में किसी संस्था में इतना साहस है?
खैर सुनिए, आप सवाल सुनिए।
सुन लीजिए, येदियुरप्पा इनके जो
नेशनल हेराल्ड केस मामले में बहुत पहले से इस मामले को लेकर पूछताछ चल रही है, आप टाइमिंग्स को लेकर सवाल उठा रहे हैं और ऊपर से संस्थाओं पर भी आरोप लगा रहे हैं।
टाइमिंग नहीं, अमित शाह, अमित पारुल पारुल अमित शाह का बेटा सोलह सौ गुना उसकी संपत्ति बढ़ गई, कोई सवाल उठाएगा उस पर, बुलाएगी ई डी उसको? ये बड़े सवाल हैं और टाइमिंग का नहीं, भारतीय जनता पार्टी की सरकार की नियति पर सवाल है, जिस तरह से वो डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं।
सुनिए ना, मेरा सवाल उस पर है ही नहीं, आप टॉपिक को समझ ही नहीं पाए। दरअसल हम जिस चीज को लेकर चर्चा कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि अगर राहुल गांधी जी राहुल गांधी जी से आपका कार्यकर्ता बड़ा प्यार करता, भले ही वो विदेश में रहें, इंडिया में रहें, ई डी के दफ्तर में रहें, तो ये कार्यकर्ता इतना प्रेम करता है। ये कार्यकर्ता महंगाई को लेकर प्रेम नहीं करता, ये कार्यकर्ता ये तमाम मुद्दे जो आप यहाँ डिबेट में बैठकर उठाते हैं ना आप लोग, उसको लेकर प्यार नहीं करता, क्योंकि जो भीड़, जो क्राउड हमने कांग्रेस कार्यालय में कांग्रेसियों का देखा आज, वो पहले नहीं दिखाई दिया सर। तो क्या यही अब ऐसे ही टॉपिक आप लोगों में जोश भरेंगे, परिवार को लेकर इसी तरह बवाल होगा, यही आपके लिए एक ऊर्जा का संचार करने वाली चीजें हैं?
अगर किसी को दृष्टि दोष होगा उसका कोई इलाज नहीं है, अगर नहीं होगा तो दिखाई पड़ता है। उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें, उत्तर प्रदेश की सड़कों पर हर मुद्दों पर कोई लड़ा है तो प्रियंका गांधी लड़ी है, हर मुद्दों पर कोई लड़ा है तो कांग्रेस पार्टी लड़ी है। भारतीय जनता पार्टी के हर मुद्दों को सड़क उतरकर किसी ने जवाब दिया है तो कांग्रेस पार्टी ने दी है।
मैंने आपके लीडर्स की बात ही नहीं की दीपक जी, मैंने आपके कार्यकर्ताओं की बात की, आपके लीडर्स की बात नहीं की मैंने, ना प्रियंका जी की बात की मैंने कि प्रियंका जी आए, कैंपेनिंग की उन्होंने, लड़की हूं लड़ सकती हूं अभियान आपका जो आपको जीत नहीं दिला पाया।
क्या कांग्रेस के कार्यकर्ता जब भूमि भूमि अधिग्रहण बिल था,
आज जो कार्यकर्ताओं का हुजूम अलग अलग राज्यों में दिखा है सर, वो नहीं दिखा पहले कभी। एक साथ आप मुझे गिनवा दीजिए वो तारीख कि एक साथ आपके सभी स्टेट के कांग्रेसी कार्यकर्ता उमड़ पड़े हों मुद्दे को लेकर, बेरोजगारी को लेकर।
बहुत सारे जब किसान, निश्चित रूप से राहुल गांधी राहुल गांधी राहुल राहुल गांधी देश के भविष्य हैं।
गिनाइए ना, मैं तो सुन रही हूँ, राघवेंद्र पांडे जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बाकी लोग भी जुड़े हुए हैं, वो करेक्ट कर देंगे ना ना।
राहुल गांधी से देश को उम्मीदें हैं। राहुल गांधी एक ऐसे नेता हैं जो खुलेआम सड़क पर कहते हैं।
तो देश का युवा नहीं, कांग्रेसी आए रोडों पर सर, सड़कों पर कांग्रेसी आए, देश के युवा नहीं आए।
आप मेरी सुनेंगी पारुल कि आपकी मैं सुनूं, ये तय कर दो मुझे, आपकी सुननी है कि मुझे बोलना है, पहले बताएं पारुल आप।
मैं सुन रही सुन रही हूँ सुन रही हूँ आप मेरे सवालों से भाग रहे हैं ना दरअसल, तो इसलिए काउंटर करना पड़ रहा है मुझे।
आपके सुनना है, मुझे कुछ बोलना है। नहीं, सवालों से नहीं भाग रहा, सवालों से आप भाग रही।
भाग गए आप।
मैं कह रहा हूं ना, राफेल पे सवाल पूछेगा कोई कि राफेल की चोरी में जो फ्रांस की अदालत में मुकदमे चल रहे हैं, भारत में उन पे ई डी कब बुलाएगी?
हम्म अच्छा, राहुल गांधी जमानत पर बाहर है नहीं, इतना साफ कर दीजिए।
ये प्रमाणिक तथ्य है। और कांग्रेस का पार्टी का कार्यकर्ता पहले भी सड़कों पे था, हर मुद्दे
दीपक साहब, Deepak ji, respected Deepak ji, listen to me sir, क्या राहुल गांधी जेल बाहर हैं जमानत पर कि नहीं है? मामला चल रहा है उन पर कि नहीं चल रहा है? और कोई जेल तो हो नहीं गई किसी मसले को लेकर जो कांग्रेसियों का इतना हुजूम उमड़ पड़ा था।
मा, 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 मामले में मामले मामले में मामले में सी बी आई ने क्लोजर रिपोर्ट लगाई नहीं लगाई है? ये मैं पूछता हूं उनसे जिनको संदेह है कि क्या मामला है।
हम्म
सरकार होती थी, सरकार होने पर जो दुरुपयोग का मामला है, पूरी
इस पूछताछ से कांग्रेसियों में घबराहट क्यों थी या उत्साह था, क्या था ये?
कांग्रेसियों में घबराहट नहीं है। मैं देख रहा हूं घबराहट उन संस्थाओं में है जिन संस्थाओं को लगता है कांग्रेसी निकल पड़ा है, कांग्रेसी अन्याय के खिलाफ अपने आवाज को उठा चुका है और कांग्रेसी अब लगातार सड़कों पर ही रहेगा।
ये अन्याय किसके लिए?
जिनको लगता है, जिन जिनको लग,
आज का अन्याय कौन सा था सर? आज वाला अन्याय किसके साथ हुआ?
अन्याय लोकतंत्र के साथ हुआ है, अन्याय देश की सबसे बड़ी पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ हुआ है।
तो अन्याय क्या हुआ? अन्याय की परिभाषा आपके लिए क्या है
एक अन्याय ऐसा जिसमें सी बी आई पहले क्लोजर, जिसमें मनी की कोई ट्रांसफर नहीं हुई, जिसमें संपत्ति का कोई ट्रांस ना संपत्ति इधर गई ना उधर गई, लेकिन
सर? अन्याय की परिभाषा आपके लिए क्या है?
जी
अन्याय की परिभाषा आपके लिए क्या है?
अन्याय की परिभाषा यह है कि जब किसी भी मामले में हम कह रहे हैं ना, अगर ये कोई कहे कि सोलह सौ सोलह हजार गुना संपत्ति अमित शाह के बेटे की बढ़ी कि नहीं बढ़ी, मनी लॉन्ड्रिंग केस है, राफेल में मनी लॉन्ड्रिंग है, राफेल में दलाली हुई, फ्रांस की अदालत कहती है,
मेरे दर्शक सुन रहे हैं आपको। हाँ, ये अन्याय है और इस मामले में अगर किसी भी संस्था को डाउट है तो वो पूछताछ के लिए बुला रहे हैं, तो ये अन्याय हो गया सर कांग्रेस के लिए।
राफेल पे बुलाया, अमित शाह के बेटे को बुलाया, डरते हैं, यही है। अगर राहुल गांधी को बुलाते, राहुल गांधी को बुलाते,
ठीक है, सवाल आगे लेकर जा रही हूं मैं आप ही का। अश्विनी शाही जी, ये पूछा
राहुल गांधी को
जी
जा रहा है कि ये शिकंजा हम पर ही क्यों?
बुलाते और साथ साथ अमित शाह के बेटे को बुलाते, कहते कि सोलह संपत्ति कैसे बढ़ गई।
यही काम करने वाले दूसरे लोगों से प्रेम है क्या?
हम बताएंगे ना, हम बताएंगे इस प्रकरण में।
आ रही हूँ सर, दूसरा सवाल। अब आगे आगे काफी देर चर्चा हो गई, काफी आपने भी अपने आप अपनी पार्टी को डिस्क्राइब कर दिया। अश्विनी जी, दूसरों से प्यार है क्या संस्थाओं को?
जी।
ये राहुल गांधी से कोई अलग तरह का गिला है, शिकवा है, क्या है, बताइए जरा।
अब देखिए, ये संस्थाओं के बारे में किसी को कुछ कहना नहीं। संस्थाएं हिंदुस्तान में हमेशा स्वतंत्र रही हैं और स्वतंत्रता से काम कर रही हैं। अगर आज देखिए दीपक जी जो है अच्छे व्यक्ति हैं, मगर उनकी उनका शरीर उनकी वाणी के साथ छोड़ रही है। शरीर अलग कुछ बोल रहा है, वाणी कुछ अलग बोल रही है। आज जिस जो सवाल आपने पूछा उस सवाल पर वो न रहकर इधर उधर भागे हैं। मैं कह रहा हूं कि अगर किसी संस्था ने जिसको भी बुलाया, ये कोई नहीं है कि इनको बुलाया तो इनको क्यों नहीं बुलाया। आज जिसको बुलाया वो सम्मानजनक तरीके से जाए और वहां पर उस संस्था को फेस करे।
अगर संस्था उनको बरी करती है तो बहुत अच्छी बात है, अगर बरी नहीं करती है तो
नहीं, वो कह रहे हैं संस्थाएं आपके इशारे पर चल रही हैं और आप लोगों में से बीजेपी का जिस पर सिंबल लगा हुआ होता है उसको नहीं बुलाती हैं किसी भी जांच के लिए। इस पर क्या जवाब है आप?
देखिए, ये ये तो बड़ा ही आ, आ, मतलब आ, कठिन प्रश्न है कि बीजेपी से जुड़े लोगों को नहीं बुलाते हैं, किसको छोड़ा जाता है? जो भ्रष्टाचार में लिप्त है, जिसके ऊपर केस चल रहा है, तो बीजेपी का और ईडी का क्या संबंध है? संस्था को काम करने दिया जाए। इन लोगों ने हमेशा संस्था को अपनी जेबी संस्था बनाकर रखा, वही इन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी पर लागू करने की बात की। राहुल गांधी अगर गलत नहीं है तो डर क्यों रहे हैं? आज पेशी हो रही है, उन्होंने सवाल का जवाब दिया होगा, अगर वो बेगुनाह होंगे छूट जाएंगे।
अच्छा, एक बात बताइए, अगर ये ये मसला कांग्रेसियों में कांग्रेसियों में जोश भरने वाला है, कांग्रेसियों में जोश भरने वाला है अगर ये मामला, तो आपके लिए तो दिक्कत खड़ी कर देगा।
दीपक जी अपना पूरे प्रदेश में जो है डंका पीटेंगे।
कहीं कार्यकर्ता सड़कों पर आ गया है, वोटर बढ़ गए, फिर क्या होगा?
नहीं, ये तो ये तो बहुत अच्छा पारुल जी, पारुल जी तो बहुत अच्छी बात है।
कांग्रेस का वोट बैंक बढ़ गया, फिर क्या होगा? हम्म
एक मृत प्राय पार्टी में अगर जान आ जाती है तो एक भारत की सबसे पुरानी पार्टी है, वो जान आ जाए वो लोग भी तो दिखे। आज अप्रासंगिक हो चुके हैं वो लोग उत्तर प्रदेश की धरती पर, देश के धरती पर।
अरे वाह, आज आप बड़ी मीठी मीठी बातें कर रहे हैं कांग्रेसियों के लिए, आज आप बड़ी मीठी मीठी बातें कर रहे हैं कांग्रेसियों के लिए।
नहीं, अगर वो अगर अगर वो आज देखिए, अगर उनमें जान आ जाती है तो अच्छी चीज है, एक विपक्ष भी होना चाहिए।
ठीक है, दिखाइए राघवेंद्र जी को भी दिखाइए। हम्म ठीक है, अश्विनी जायसवाल साहब सुन पा रहे हैं आप मुझे?
जी।
तो मुझे समझाएं हमारे दर्शकों को कि भला इस इस तमाम मसले को लेकर अगर हम फाइनेंशियल इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो जिस तरह से कांग्रेस बता रही है कि हमने जो किया वो बिल्कुल लीगल है, इलीगल कुछ भी नहीं है, और तमाम चीज़ों को वो डिस्क्राइब करते हैं, लेकिन अगर विशेष तौर पर हम आर्थिक गतिविधियों को समझने की कोशिश करें या इस पूरे मामले की जो रेवेन्यू से रिलेट करते हुए चीज़ों को समझने की करें तो घोटाला किस तरह से आपको दिखता है या भ्रष्टाचार किस तरह से दिखता है?
जी देखिए, सबसे पहले एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के बारे में, वो मुख्यतः तीन एक्ट को कवर करती है। एक पी एम एल ए है हमारा, जो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट जिसको कहते हैं, एक फेमा है जिसमें फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट के बारे में है, और एक फ्यूगिटिव एक्ट है जो दो हज़ार अठारह में पास किया गया था, जब हमारे तमाम इकोनॉमिक ऑफेंडर देश छोड़ के बाहर जा रहे थे तो उनके लिए लाया गया था।
जी। हम्म
अब जहां तक इस केस के बारे में हम बात कर रहे हैं तो पी एम एल ए एक्ट, इसमें पी एम एल ए एक्ट के तहत इनको बुलाया गया है। पी एम एल ए एक्ट में सबसे पहली चीज ये समझने की है कि इसमें प्रोसीड ऑफ क्राइम से कोई एसेट बनाई गई हो। अब प्रोसीड ऑफ क्राइम से कोई एसेट बनाने से इससे ये समझ सकते हैं कि कोई ऐसा पैसा इसमें इस्तेमाल किया गया हो जिसका सोर्स जो है वो एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, यानी कि वो करप्शन के थ्रू आया हो या कहीं बाहर से हवाले के थ्रू या किसी ऐसे सोर्सेस से आया हो जो लीगल ना हो।
हम्म हम्म
सिंस इस केस के बारे में काफी चीजें पब्लिक डोमेन में नहीं है और अभी तक कोई इन्वेस्टिगेशन बाहर नहीं आई है, तो इस तरह से कांग्रेस का रिएक्शन मुझे तो लगता है कि थोड़ा सा ज्यादा था आज। ये बेसिक एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने,
नहीं, आप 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 इसे कैसे समझाएंगे हमारे दर्शकों को, कहाँ आपको खोट लग रहा है? संस्थाओं का नाम लेकर बात कीजिए ना, या नेशनल हेराल्ड का जो रिलेट करते हुए जो भी चीजें हैं उनको आप लेकर समझाइए, कोई दिक्कत नहीं है, सच सामने आना चाहिए।
देखिए देखिए देखिए, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है और हम भारत का इतिहास देख चुके हैं कि किस तरह से सेंट्रल एजेंसीज को यूज किया जाता है अपोजिशंस के लिए और रीजनल पार्टीज के अगेंस्ट।
हम्म
हमारे पास एग्जांपल है, मायावती जी का केस ले लेते हैं, अखिलेश जी का केस ले लेते हैं, लालू जी का केस ले लेते हैं, तो सेंट्रल एजेंसीज को यूज किया गया है तमाम इतिहास में हमारे।
यानी आप कह रहे हैं अभी भी ऐसा कुछ आपको डाउट है?
नहीं, मुझे इसमें ये लगता है कि एक फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन यूनिट होती है जो अपनी रिपोर्ट पेश करती है, उसके तहत अगर कोई इंक्वायरी करनी है, कोई स्टेटमेंट रिकॉर्ड करनी है, तो स्टेटमेंट देने में कोई आपत्ति तो नहीं होनी चाहिए।
हाँ, तो ये उनका काम है ना, वो उनको अगर कहीं डाउट लगा है तो वो पूछताछ कर रहे हैं, ये इससे कोई गलत चीज नहीं है।
ये ये बिल्कुल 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 इन्वेस्टिगेटिंग यूनिट है।
हाँ ठीक है, आगे बढ़िए। हाँ आगे बढ़िए, आगे बताइए। ठीक है, आगे बताइए सर जायसवाल साहब।
हाँ, तो मैं वो कह रहा था कि इन्वेस्टिगेटिंग यूनिट है, उनके पास कोई इंफॉर्मेशन पास ऑन हुई है दूसरे डिपार्टमेंट्स के थ्रू या उनके इंटर्न के थ्रू, तो उस पर अगर वो कुछ पूछताछ करना चाहते हैं तो उसका सवाल का जवाब देने में कोई हर्ज नहीं है। हालांकि सिंस ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है तो प्रमुख विपक्षी दल को इसमें आपत्ति हो सकती है कि इस एजेंसीज को किसी और पर्पस के लिए भी यूज किया जा रहा है, प्रेशर बनाने के लिए यूज किया जा रहा है या अपोजिशन की आवाज को दबाने के लिए यूज किया जा रहा है, तो वो भी आ, कुछ हद तक जायज है, बट स्टेटमेंट देने में कोई हर्ज नहीं है, स्टेटमेंट दिया जा सकता है। उसके लिए इतना आ, सड़कों पर उतरना और ये सारी चीजें करना थोड़ा ज्यादा है।
ठीक है, दीपक जी वापस चले गए, आज उनका बहुत मैटर है इस डिबेट में, तो जरा से जल्दी उनको वापस लेकर आइए, जो भी नेटवर्क इश्यूज है उनको ठीक कर दीजिए, क्योंकि राघवेंद्र जी कई बार ऐसे होता है कि कांग्रेस के गेस्ट भी नहीं आते हैं, कई बार चर्चा भी उनसे नहीं हो पाती है, तो फिर आ, ऐसे मसलों पर तो चर्चा उनके साथ ही होना ज़रूरी हो जाता है, तो हम इसलिए कोशिश कर रहे हैं कि वो जुड़ जाए। राघवेंद्र जी, अब इस मामले को लेकर देखिए आर्थिक तौर पर इसे कैसे समझा जाए, एजेंसीज कैसे काम करती हैं, इस चीज़ को लेकर जायसवाल जी ने समझाया, तो उसमें if and but वाली कोई बात ही नहीं होनी चाहिए। अगर आपको कोई एजेंसी सिर्फ पूछताछ के लिए, कुछ सवालों के लिए बुला रही है, तो इसमें इतना बवाल करने की क्या जरूरत है? या फिर स्मृति ईरानी जी ने जो कहा कि कांग्रेसियों के घर पर इंफॉर्मेशन पहुंचाई गई, कार्यकर्ताओं के घर पर, कि राहुल जी जा रहे हैं, भ्रष्टाचार सामने आ गया है, जरा सा प्रेशर क्रिएट कर दीजिए या फिर इस तरह से माहौल बनाइए कि लोगों को इस मामले पर चर्चा करनी पड़े, जो स्मृति जी ने कहा। राघवेंद्र जी।
देखिए, मैं ये कह रहा हूं कि ये जो राजनेताओं को ये जो ईडी जो बुला रही है या इनके ऊपर जो आरोप लगा, ये कोई ऐसा पहली बार नहीं है। इसके पहले भी आपने देखा होगा कि राजीव गांधी के ऊपर जब आरोप लगा था सरकार चली गई थी, और लालू प्रसाद यादव तो आप देख ही रहे हैं जो हर महीने सामना कर रहे हैं। इसके अलावा एक मामले में नरेंद्र मोदी की जब ये केंद्र में मनमोहन सिंह की सरकार थी तो नौ घंटे एज ए मुख्यमंत्री रहते हुए वो जांच एजेंसी का सामना किए हैं, वो भी बिना पानी पिए, वो खाना भी नहीं खाए थे। आज तो लंच का टाइम दिया गया है। तो ये तो समय समय पे होता रहा है, जैसी जो जिससे जैसी जो चीजें निकल के आती हैं ये सब ऊपर चक्र घूमता रहता है।
लेकिन ईडी या सी बी आई या और भी कोई जांच एजेंसियां, वो जब आपके ऊपर हाथ डालती है, वो भी खासतौर से बड़े लोगों को, तो बिना बैकग्राउंड जाने, बिना किसी तथ्य को समझे, बिना किसी आंकड़े को जुटाए वो इतना बड़ा काम नहीं करते, क्योंकि उनको मालूम है कि पूरे देश की निगाहें इस पर है, यहाँ पे बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं और तमाम आलोचना हो सकती है, इसलिए वो हल्का काम नहीं करती है। क्योंकि आप सोचिए, ये कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं राहुल गांधी और आज भी वो सांसद हैं, तो हल्का काम तो कोई भी जांच एजेंसी नहीं करेगी, क्योंकि कोर्ट है। अगर आप यहाँ पे अगर कोई गड़बड़ी करते हैं तो आप कोर्ट में जाएंगे तो कोर्ट आपको फटकार भी लगाएगी जांच एजेंसियों को, जैसा कि कई मामलों में आपने देखा है कि जांच एजेंसियों को फटकार लगाई गई है।
ठीक है, सवाल यही था सवाल यही था मेरा दीपक जी से भी कि दीपक जी, अगर सिर्फ पूछताछ के लिए महज बुला रहे हैं तो उसमें पूछताछ तो उनका हक है, जायज़। एक एजेंसी अगर उसे किसी तरह की कोई इन्फॉर्मेशन मिली है तो पूछताछ ही कर रही है, कोई आपको आदेश नहीं सुना दिया, क्रिमिनल नहीं आपको बता दिया, तो इसमें इतना बड़ा ये जो प्रदर्शन हुआ अलग अलग राज्यों से निकलकर सामने आया, ये करने की जरूरत क्या महसूस हुई?
ई डी को सजा सुनाने का अधिकार भी नहीं है। और जिस मामले में लोकसभा के चुनाव के काफी पहले <coughs> जमानत हो गई, एक केस को कितने दिन इन्वेस्टिगेशन करोगे आप?
हम्म
सात साल, दस साल तक चुनाव आएगा तभी इन्वेस्टिगेशन करोगे आप। और जो भारतीय जनता पार्टी के लोगों पर मनी लॉन्ड्रिंग के
हम्म अच्छा, दिक्कत आपको यह है कि इलेक्शन के टाइम पर ना पूछिए हमसे सवाल।
नहीं, कभी कितनी सात साल इन्वेस्टिगेशन होता है। अगर आपके चैनल पर मुकदमा कर दिया जाए और पच्चीस साल तक पूछताछ होती रहे, क्या उस बीच में आप संतुष्ट होंगी? एक नियम है हमारे संविधान में, व्यवस्थाएं हैं।
नहीं, ला, ला, लालू जी विधायक जी, लालू जी के साथ तो यही हुआ ना, तीस पर इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, ये तो आपके सामने उदाहरण है।
नहीं हुआ तो येदियुरप्पा के ऊपर, राघवेंद्र पांडे जी, हुआ तो येदियुरप्पा के ऊपर भी था, इन्वेस्टिगेशन हो के काम खत्म हो गया, जेल हो आए थे। हुआ तो अमित शाह जी के ऊपर हुआ था, तीन साल ताड़ीपार हो लिए थे। हुआ तो भारतीय जनता पार्टी के अट्ठाईस नेताओं पर था, हुआ तो था, लेकिन नहीं हुआ।
नहीं तो आप आप, आप कोर्ट आप कोर्ट में जाइए ना, सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट में जाइए, रोका किसने है? अगर कोई आपको लगता है कोई कमी, जांच एजेंसियां काम अपना पूरा नहीं कर रही है, तो आप सुप्रीम कोर्ट में जाइए, वहां तुरंत सुनवाई होगी। और आपसे ज्यादा बड़े बड़े वकील तो शायद किसी दल के पास नहीं है। आपके पास इंटरनेशनल स्तर तक के वकील हैं जो सरकार में कई कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट में ही बैठते उठते हैं, बड़े बड़े जानकार हैं। तो आप जाइए ना, आपको जहां कमियां लग रही हो कि बी जे पी ने गलत करके एजेंसियों का दुरुपयोग किया और अपने नेताओं का उन्होंने छुपाया है, पीछे किया है, बैकअप दिया है, तो आप क्यों नहीं अदालत में जा रहे हैं? अदालत तो खुली है सबके लिए है, अदालत तो सबसे बड़ी सुरक्षा का आपके लिए अधिकार है, क्यों आप वहां नहीं चैलेंज कर रहे हैं?
दीपक जी जवाब।
यह सवाल है विधायक जी।
राघवेंद्र पांडे जी, ये वही देश है जहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद सुप्रीम कोर्ट के चार जजेस जनता की अदालत में आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। ये वही ये वही प्रांत है जहां पर जज लोया की हत्या की निष्पक्ष जांच के लिए अभी तक जांच न शुरू किए जाने के लिए दबाव है। ये वही भारतीय जनता पार्टी के वाला देश बन गया है जहां पर राफेल घोटाला होता है, फ्रांस की अदालत कहती है हाँ हम घोटाले की जांच करेंगे, दोषियों पर कार्रवाई करेंगे, लेकिन जहां पर राफेल जहाज आता है वहां पर जांच नहीं होती है। राघवेंद्र पांडे जी वही देश है जहां पर एक गृह मंत्री का बेटा की संपत्ति भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद सोलह सौ गुना बढ़ जाती है और ईडी उसे नहीं बुलाती है।
पारुल जी, पारुल जी, दीपक जी का जवाब मैं देना चाहूंगा, क्योंकि क्योंकि आप ये मुद्दे से
राघवेंद्र पांडे जी वही देश है जहां का मुख्यमंत्री येदियुरप्पा भ्रष्टाचार
कहिए अश्विनी जी,
मुद्दे से भटकाव करा रहे हैं।
के मामले में जेल जाता है और
नहीं नहीं,
अश्विनी जी कहिए।
सरकार गिरा के दोबारा सरकार बनवा दी जाती है।
दीपक जी मुद्दे से भटकाव करा रहे हैं।
ठीक है,
राघवेंद्र पांडे जी वही देश है जहां पर
अब मैं अभी बता देता हूं, ये वही देश है
आपको किसी कोई किसी
उत्तराखंड के कई सारे मंत्रियों को मुख्यमंत्री
जहां गोभी में
संस्था पर आपको
इस्तीफा देना
गोभी में
भरोसा नहीं है,
पड़ता है।
गमले में गोभी उगाकर
कोई संस्था अगर जवाब
राघवेंद्र पांडे जी वही
जो है आठ करोड़ रुपए
पूछे तो भी
देश है
बनाया जाता है।
आपको उस पर
जहां
दीपक
भरोसा नहीं है,
पर जहां
जी, यहाँ
किसी पर भरोसा
पर
पर वही ये वही देश
नहीं है कांग्रेस को,
गुजरात की पूरी की पूरी
है।
ना सुप्रीम कोर्ट पर, ना सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर, ना किसी
कैबिनेट को बदलना पड़ता है क्योंकि वो भ्रष्टाचारी
किसी नहीं,
संस्था पर, सी बी
होते हैं और
दीपक जी दीपक जी माननीय
आई पर, ई डी पर, किसी पर भरोसा नहीं है कांग्रेस को।
ईडी बुलाती है पांडे जी।
प्रधानमंत्री जी जब
ठीक है
तो
मुख्यमंत्री थे तो
शाही जी कहिए।
कहाँ न्याय की बात करेंगे?
उनके एस आई टी जांच हुई थी और उस एस I T जांच में उन्होंने कोई बवाल, किसी कार्यकर्ता ने कोई बवाल नहीं किया था और ना कोई प्रदर्शन किया था।
ये वही देश है जहां पर मीडिया सूचकांक में भारत का स्थान एक सौ अड़तीसवां हो गया है मीडिया की आजादी के तो कहां पर जाएंगे?
इस तरीके का प्रदर्शन कहीं नहीं हुआ था।
जनता की अदालत में जाएंगे।
और ये आपको अपने देश के लोकतंत्र पे भरोसा नहीं है, न्याय पर। सो राफेल का नहीं नहीं राफेल के मुकदमे पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था?
लोकतंत्र की सूचकांक को देखिए ना,
आपके माननीय सुप्रीम कोर्ट ने, फ्रांस के कोर्ट पर तो आपको भरोसा है, आपके माननीय सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था?
अरे डील तो वहीं से हुई थी। मोदी जी ने जो राफेल की दलाली खाई थी, जो राफेल की दलाली खाई है वो तो फ्रांस से खाई है ना।
आप माननीय माननीय प्रधानमंत्री जी के जब एस I T की पूछताछ हुई थी, उस पूछताछ पर आपको क्या कहना है दीपक जी?
फ्रांस के लोग अमित शाह के बेटे की संपत्ति कितनी है, अमित शाह के बेटे ने कितनी कमाई बढ़ाई है, अमित शाह के बेटे की संपत्ति कितनी हो गई है, अमित शाह के बेटे की संपत्ति कितनी है।
वहां पर कोई प्रदर्शन नहीं हुआ था। जलेबी खाने आप लोग जा रहे थे या जब एक सौ चौवालीस जब लागू था तो क्या करने गए थे? तीसरी चीज मैं बताना चाहूंगा,
अच्छा, संत येदियुरप्पा कितने महीने जेल रहे,
आप जांच कराइए ना, आप कोर्ट जाइए। राघवन जी ने कहा कोर्ट
तुम्हारी
मीडिया कितने गए थे वो
जाइए, क्यों नहीं
कॉलर मेरी कॉलर से
संत
जाते हैं आप?
ज्यादा मैली है या कम है, इस पर चर्चा
येदियुरप्पा जो भ्रष्टाचार की
कोर्ट जाइए, कोर्ट
हो रही है साहब।
पुराने कितने महीने जेल में
जाइए,
नहीं नहीं,
रहे। प्रातः
आपको कोर्ट जाना
हम तो हम
भाजपा के लोगों
चाहिए।
गलत हैं या नहीं वो बाद में बताइएगा, आप अगर गलत है तो आप पर क्यों नहीं
के प्रातः स्मरणीय अमित शाह कितने
स्वतंत्रता
कार्रवाई हुई,
साल ताड़ी पार रहे,
संग्राम सेनानियों का अखबार,
ये चर्चा हो रही है अभी।
कितने साल ताड़ी पार रहे अमित शाह जी?
ठीक है, एक सेकंड एक
क्या
वो अखबार लेकर
सेकंड
ईडी अदालत
राहुल गांधी के
रुक जाइए।
बुलाएगी उनको?
परिवार में आ गया पूरा पचास लाख की संपत्ति से।
ठीक है, एक सेकंड शाही साहब, शाही जी एक सेकंड, एक छोटा सा सवाल दीपक जी, कार्यकर्ताओं में आज तो जोश दिखाई होगा, खुश होंगे बड़े आप कि कार्यकर्ता वापस हमारा मोर्चा खोलने आ गया?
चौबीस तक कष्ट देंगे ऐसे, जिनको कष्ट होगा कार्यकर्ताओं के सड़क पे आने से, उनको चौबीस तक भारतीय जनता पार्टी के लोगों को सरकार हटाने तक कष्ट देते रहेंगे।
ओ, असली कष्ट आज हुआ है कार्यकर्ताओं को। Got it sir. Ashwini ji तीस सेकंड जल्दी से, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगी, तीस सेकंड।
देखिए देखिए ऐसा है पारुल जी, ये देश में कांग्रेस का अब, अब मैंने पहले बताया अप्रासंगिक हो चुकी है कांग्रेस। मैं इसी बात को स्पष्ट करता हूं। आज राहुल जी गए हैं, कार्यकर्ताओं का प्रेम उमड़ा है। माननीय नरेंद्र मोदी जी जब एस I T की जांच के लिए गए थे, कोई कार्यकर्ता नहीं निकला था, शांति से पूछ हुई थी, राघवेंद्र जी ने इसका जिक्र किया है।
ठीक है,
मैं उसके बाद कहना चाहता हूं कि अभी भी दीपक जी ने कहा ना धन है ना शोधन है, पचास लाख रुपए में पांच हजार करोड़ की कंपनी ट्रांसफर हो जाती है। और सबसे बड़ी चीज संवैधानिक मैं बताने जा रहा हूं, जो दल होता है, कोई भी राष्ट्रीय अगर दल होता है राजनीतिक, वो भारत सरकार की संस्था संपत्ति होती है।
समय कम है सर।
बस तीस सेकंड में खत्म कर रहा हूं। भारत के संविधान के हिसाब से वो किसी को एक रुपए का कर्ज नहीं दे सकती है। इसने कैसे एक प्राइवेट कंपनी को कर्ज दिया?
और वो भी कर्ज राइट ऑफ कर दिया गया। ये बहुत बड़ा सवाल है। ये इन लोगों ने प्रजातंत्र में, और रोज कहते हैं लोकतंत्र की हत्या हो रही है।
ठीक है, तीस सेकंड राघवेंद्र जी, तीस सेकंड, तीस सेकंड।
जी
अश्विनी जी से कोई सवाल पूछना चाहे तो राघवेंद्र जी पूछ सकते हैं, तीस सेकंड।
अश्विनी जी, ये बताइए कि इस, इस पूरे मामले में क्या बनता है, क्या क्या वाकई में जो ईडी है वो गलत मामले में ले गई है, राहुल गांधी पूछताछ कर रही है, क्या कुछ बनता है मामला, वो स्पष्ट करिए।
देखिए, अभी दीपक जी ने एक बात कहा था कि मामला खत्म खत्म हो गया।
ना ना, जायसवाल जी से सवाल था ये, अश्विनी शाही जी रुक जाइए, जायसवाल जी से सवाल।
मैं मैं जवाब दे देता हूं। इनके पार्टी के एक सांसद हुआ करते थे, इनके प्रदेश अध्यक्ष सिद्धू जी, उनका मामला सुप्रीम कोर्ट ने बरी कर दिया था, उनको फिर से सजा हुई कि नहीं हुई? तो ये लोकतंत्र से और न्यायपालिका से देश चलेगा दीपक जी, और दोबारा कुछ भी हो सकता है।
ठीक है जायसवाल जी, मामला क्या बनता है जायसवाल जी, जल्दी से बताइए, समय कम है मेरे पास।
प्रोसीड ऑफ क्राइम अगर देखते हैं इसमें कि फंड का मूवमेंट अगर कोई ऐसा हो जो करप्शन के थ्रू या किसी इसी तरह से आया हो तो तो मामला बनता है, नहीं तो मामला बेसिकली जो कांग्रेस पार्टी ने लोन दिया है,
अगर डाउट है किसी भी कांग्रेसी कार्यकर्ता को तो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं।
बिल्कुल जा सकते हैं। जुडिशरी जुडिशरी का तो रास्ता हमेशा ही खुला हुआ है और इस मामले में जो भी होगा वो तो जुडिशरी डिसाइड करेगी। ईडी तो एक इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है जो इन्वेस्टिगेट करके मामला आगे बढ़ाएगी।
ठीक है, ये तो क्लियर हो गया। अब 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 भरोसा है नहीं है आपको वो अलग बात है, लेकिन आप दूसरा दरवाजा भी खटखटा सकते हैं। दीपक जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए। तो उत्तर प्रदेश की हम बात कर रहे थे, हालांकि मामला ही देश से जुड़ा हुआ है क्योंकि राहुल गांधी और उनकी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है। अब उत्तर प्रदेश में उतना वर्चस्व पार्टी का है या नहीं आप ही लोग जाने, क्योंकि आप लोग ही जनता हैं, आप लोग ही वोटर्स हैं। टू प्लस वन की संख्या रह गई है वहां पे, दो विधायक एक सांसद। और उसके अलावा आज जब हम देखते हैं कि कांग्रेस प्रदर्शन करने आ जाती है तो एक हुजूम दिख जाता है कांग्रेस कार्यालय के बाहर, जहां सन्नाटा होता था वहां कार्यकर्ताओं की फौज दिखाई देने लगती है। क्यों? क्योंकि उनके असली नेता से आज पूछताछ हो रही है, वो भी ईडी कर रहा है। और ऊपर से ही शायद संदेश कि आज जो दिखाना है वो दिखा दीजिए, भले ही इलेक्शन टाइम में उतना नहीं दिखा या फिर कैंपेनिंग्स में दिखा, लेकिन जो जोश कार्यकर्ताओं में आज दिखा, क्या इसी तरह से कार्यकर्ताओं में जोश भरने का काम आगे कांग्रेस करेगी या आने वाले समय के समय के लिए ये कांग्रेस की तरफ से ही कोई तरीका था कि कार्यकर्ताओं को घरों से बाहर सड़कों पर निकाला जा सके? सवाल तो कई है। दीजिए इजाजत, रखिए अपना ख्याल, नमस्कार।